दोस्तों ICC T20 World Cup 2024 में आज टोटल दो मैच खेले गए, जो कि 18वां और 19वां मैच। 18वें मैच में वेस्टइंडीज ने उगांडा को 134 रनों से हराकर Points Table में काफी बड़ी बढ़त बना ली है, जबकि 19वें मैच में इंडिया ने पाकिस्तान को हराकर Points Table में कई बड़े उलटफेर कर दिए। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम किस पायदान पर है, कितने पॉइंट के साथ, और यहां से सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए किस टीम को अब कितने मैच और जीतने होंगे, इस वीडियो में आपको सभी जानकारी जो है मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना। और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं ग्रुप ए के Points Table की। तो 19 मैचों के बाद ग्रुप ए के Points Table में जो टीम पांचवें पायदान पर है वो है आयरलैंड, जो अब तक दो मैच खेले और दो के दोनों मैच में इस टीम को हार मिली है। आयरलैंड के पास टोटल जीरो पॉइंट है, वहीं net run rate minus one point seven one two है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें, दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करने के साथ साथ अपना नेट रन रेट जो है काफी बेहतरीन करना होगा सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में चौथे पायदान पर है आज का मैच हारने वाली टीम पाकिस्तान। पाकिस्तान को आज के मैच में इंडिया ने हरा दी। पाकिस्तान जो अब तक दो मैच खेले, दो के दोनों मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है, जहां पाकिस्तान के पास टोटल जीरो पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का माइनस में काफी खराब है। अभी इस टीम को आने वाले दो के दोनों मैच में जीत दर्ज करनी होगी, साथ में इस टीम को नेट रन रेट भी बेहतर करना होगा सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। वहीं बाकी टीमों पर भी डिपेंड रहना होगा। जबकि Points Table में तीसरे पायदान पर है कनाडा। कनाडा ने जो अब तक दो मैच खेले, इन दो मैचों में से एक मैच में जीत दर्ज की है, जबकि एक मैच में हार का सामना करना पड़ा है। कनाडा के पास टोटल दो पॉइंट है, नेट रन रेट जो है माइनस zero point two seven four है। अब इस टीम को दो मैच खेले और इन दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में दूसरे पायदान पर है यूएसए, जो अब तक काफी बेहतरीन प्रदर्शन की है। इस टीम ने अब तक दो मैच खेले और दो के दोनों मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। यूएसए के पास टोटल चार पॉइंट है, नेट रन रेट जो है प्लस zero point six two six है, जो कि काफी बेहतर है। अभी इस टीम को दो मैच और खेले और इन दो मैचों में से कम से कम एक मैच में और यूएसए को जीत हासिल करनी होगी प्ले में क्वालिफाई करने के लिए। अगर यूएसए एक मैच में और जीत हासिल कर लेते तो ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में भी क्वालिफाई कर सकती है। जबकि Points Table में पहले पायदान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली टीम इंडिया। इंडिया ने आज के मैच में पाकिस्तान को हरा दिया। इंडिया जो अब तक दो मैच के लिए दो के दोनों मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है। इंडिया के पास टोटल चार पॉइंट है। वहीं इस टीम का जो नेट नेट प्लस में काफी ज्यादा बेहतरीन है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और इन दो मैचों में से कम से कम एक मैच में और जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। अगर इंडिया आने वाले एक मैच में और जीत हासिल कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई कर जाएगी। वहीं अब बात करते हैं हम ग्रुप बी के Points Table की। तो ग्रुप बी के Points Table में सबसे आखिरी पायदान पर बनी हुई ओमान। ओमान जो अब तक दो मैच खेले और इन दो के दोनों मैच में हार का सामना करना पड़ा है। ओमान के पास total zero point net hundred minus zero point nine seven five. अब इस टीम को दो मैच और खेलें, दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करने के साथ साथ बाकी अदर टीमों पर डिपेंड रहना होगा सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। Points Table में चौथे पायदान पर इंग्लैंड जो अब तक दो मैच खेले और इन दो मैचों में से एक मैच में हार का सामना करना पड़ा है। तो ये एक मैच जो है बारिश के चलते रद्द हुआ। इंग्लैंड के पास टोटल एक पॉइंट है। नेट रन रेट जो इस टीम का minus one point eight zero zero है। अब इस टीम को दो मैच और खेलें और दो के दोनों मैच में इंग्लैंड को जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। अगर आने वाले एक मैच में और इस टीम को हार मिलती है तो सुपर एट से भी बाहर हो सकती है। जबकि Points Table में तीसरे पायदान पर है नमीबिया। नमीबिया जो अब तक का दो मैच खेले और इन दो मैचों में से एक मैच में जीत हासिल किया तो वहीं एक मैच में हार मिली है। नमीबिया के पास टोटल दो पॉइंट है। नेट रन रेट जो इस टीम का minus zero point three zero nine है। अभी दो मैच और इस टीम को खेलें, दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत दर्ज करनी होगी सुपर एट में जगह बनाने के लिए। तो वहीं Points Table में दूसरे पायदान पर स्कॉटलैंड है। स्कॉटलैंड जो अब तक का दो मैच खेली है, इन दो मैचों में से एक मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है तो वहीं एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। स्कॉटलैंड के पास टोटल तीन पॉइंट है। नेट रन रेट जो इस टीम का plus zero point seven three six है। अब इस टीम को दो मैच और खेला और इन दो मैचों में से कम से कम एक मैच में और इस टीम को जीत दर्ज करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में ग्रुप बी के जो टीम सबसे पहले पायदान पर है वो है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो अब तक का दो मैच खेली है और इन दो के दोनों मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। ऑस्ट्रेलिया के पास टोटल चार पॉइंट है। नेट रन रेट जो इस टीम का plus one point eight seven five है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और आने वाले इन दो मैचों में से ऑस्ट्रेलिया को कम से कम एक मैच में और जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। अगर ये दो के दोनों मैच में जीत दर्ज कर लेते तो ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई कर जाएगी। तो वहीं अब बात करते हैं ग्रुप सी के Points Table की। तो ग्रुप सी के Points Table में जो टीम पांचवा यानी सबसे आखिरी पायदान पर है वो है न्यूजीलैंड। केन विलियमसन की कप्तानी वाली टीम न्यूजीलैंड जो अब तक एक मैच खेली है और उस मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। न्यूजीलैंड के पास टोटल जीरो पॉइंट है, नेट रन रेट जो M minus four point two zero zero है, जो कि काफी खराब है। अभी इस टीम को तीन मैच और खेला और इन तीन के तीनों मैच में न्यूजीलैंड को जीत हासिल करने के साथ साथ अपना नेट रन रेट जो कि काफी बेहतरीन करना होगा सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। चौथे पायदान पर है पपुआ न्यूगिनिया, जो अब तक का दो मैच खेले और इन दो के दोनों मैच में हार का सामना करना पड़ा है। पपुआ न्यूगिनिया के पास टोटल जीरो पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का माइनस में minus zero point four three four है। अब इस टीम को दो मैच और खेलें, दो के दोनों मैच में इस टीम को जीत हासिल करने के साथ साथ बाकी अदर टीमों पर डिपेंड रहना होगा सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। अगर पपुआ न्यूगिनिया आने वाले एक मैच में और हारती है तो ये team officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो जाएगी। जबकि Points table में तीसरे पायदान पर है आज का मैच हारने वाली टीम उगांडा। उगांडा को आज के मैच में वेस्टइंडीज ने एक सौ चौंतीस रनों से हरा दिया, जहां तक इस टीम ने तीन मैच खेला और इन तीन मैचों में से दो मैच में हार का सामना करना पड़ा, जबकि एक मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। उगांडा के पास टोटल दो point, net run rate minus four point two one seven है, जो कि बेहद खराब है। अब इस टीम को एक मैच और खेला, अगर उस मैच में ये टीम हारती है तो T20 World Cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो जाएगी। जबकि ग्रुप सी के Points table में दूसरे पायदान पर है आज का मैच जीतने वाली टीम वेस्टइंडीज, जो अब तक दो मैच खेली है, दो के दोनों मैच में इस टीम ने जबरदस्त जीत दर्ज की है। वेस्टइंडीज के पास टोटल चार पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में काफी बेहतरीन है, plus three point five seven four इस टीम का नेट रन रेट है। अब इस टीम को दो मैच और खेलें और इन दो मैचों में से एक मैच में ये टीम और जीत हासिल कर लेती है तो ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई कर लेगी। जबकि ग्रुप सी के Points table में पहले पायदान पर बनी हुई अफगानिस्तान। अफगानिस्तान जो अब तक दो मैच खेली इन दो के दोनों मैच में इस टीम ने जीत हासिल की है। अफगानिस्तान के पास टोटल चार पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का plus five point two two five है, जो कि काफी ज्यादा बेहतर है। अब इस टीम को दो मैच और खेलें और आने वाले इन दो मैचों में से अफगानिस्तान को एक मैच में और जीत मिल जाती है तो ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में जगह बना लेगी। और अब बात कर लेते हैं हम ग्रुप डी के Points table की। तो ग्रुप डी के Points table में सबसे आखिरी पायदान पर है श्रीलंका, जो अब तक का दो मुकाबला खेली है, दो के दो के मुकाबले में श्रीलंका को हार का सामना करना पड़ा है। श्रीलंका के पास टोटल जीरो पॉइंट है, नेट रन रेट इस टीम का माइनस में minus zero point seven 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 है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें, इन दो के दोनों मैच में श्रीलंका को जीत हासिल करने के साथ साथ बाकी अदर सभी टीमों पर डिपेंड रहना होगा सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points table में चौथे पायदान पर नेपाल है। नेपाल ने अब तक एक मैच खेला और उस मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा है। नेपाल के पास टोटल जीरो पॉइंट है, net run rate minus zero point five three nine. अब इस टीम को तीन मैच और खेलें, और इन तीन के तीनों मैच में नेपाल को जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। तो वहीं Points Table में तीसरे पायदान पर है नीदरलैंड। नीदरलैंड जो अब तक दो मैच खेले और इन दो मैचों में से एक मैच में हार मिली है, जबकि एक मैच में इस टीम ने जीत दर्ज की है। नीदरलैंड्स के पास टोटल दो पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point zero two four है। अब इस टीम को दो मैच और खेलें और इन दो के दोनों मैच में नीदरलैंड्स को जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि Points Table में दूसरे पायदान पर पहुंच चुकी है बांग्लादेश, जो अब तक एक मैच खेली है और उस मैच में इस टीम ने जीत हासिल कर ली है। बांग्लादेश के पास टोटल दो पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point three seven nine है। अब इस टीम को तीन मैच और खेले और इन तीन मैचों में से दो मैच में और जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। जबकि ग्रुप डी के Points Table में सबसे पहले पायदान पर है साउथ अफ्रीका, जो अब तक दो मैच खेली है। इन दो के दोनों मैच में साउथ अफ्रीका ने जीत दर्ज की है। साउथ अफ्रीका के पास टोटल चार पॉइंट है, नेट रन रेट जो है इस टीम का प्लस में plus zero point seven eight nine है, जो कि काफी बेहतर है। अब इस साउथ अफ्रीका को दो मैच और खेलें और इन दो मैचों में से एक मैच में इस टीम को और जीत हासिल करनी होगी सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए। तो दोस्तों ये रहा ICC T20 World Cup 2024 का नया Points Table, जो कि उन्नीसवें मैच इंडिया बनाम पाकिस्तान के मैच के बाद का है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है ICC T20 World Cup 2024 में इंडिया और पाकिस्तान में से कौन सी और टीम रहेगी जो सुपर फोर में क्वालिफाई कर पाएगी? कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना, अगर आप वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.